Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको kurti की stitching करना बताऊंगी Step by step. तो इस kurti की cutting का वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर लिया है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। सबसे पहले हमने ये फ्रंट का पार्ट लिया है, तो हमें फ्रंट पार्ट सबसे पहले बनाना है। तो इसके लिए हमने ये बॉर्डर लेस ली है जो इस कपड़े में से ही निकली है। अब इसको हम 10 इंच तक मार्क करके कट कर लेंगे। अगर आपके पास ये बॉर्डर नहीं है तो आप प्लेन पट्टी या फिर आप लेस भी अटैच कर सकते हैं। उसके बाद सेम इसी साइज़ की एक और पट्टी कट कर लेंगे। अभी इन दोनों पट्टियों को हमें अटैच करना है, एक दूसरे के ऊपर हम इसको उल्टा रख लेंगे, सीधी साइड अंदर की तरफ रख के हम इसे स्टिच करेंगे। तो हमने इस पट्टी को स्टिच कर लिया है। तो इस तरह से ये पट्टी हम kurti के सेंटर में लगाएंगे। इसे हम ओपन करेंगे फ्रंट पार्ट को, और फ्रंट पार्ट के सेंटर में हमें इसको स्टिच करना है। अभी ये हमने फ्रंट वाला पार्ट लिया है, इसके सेंटर में हम एक लाइन बना देंगे। और इस पट्टी को इसके बीचों बीच रखेंगे। सबसे पहले इसके सेंटर में हम एक सिलाई लगा देंगे। एक साइड से इसको फोल्ड करके स्टिच करेंगे। उसके बाद इसके साइड को फोल्ड करके स्टिच करेंगे इस तरह से। इस तरह से हमने ये पट्टी सेंटर में स्टिच कर ली है। अब यहाँ पर एक्स्ट्रा पट्टी को हम कट करके शेप दे देंगे।
अभी हमें बैक का पार्ट लेना है। तो बैक का पार्ट हम इसके ऊपर उल्टा रख लेंगे और शोल्डर्स अटैच करेंगे। अभी नेक बनाने के लिए हमने एक कपड़ा बचा हुआ था, वो लिया है, उसकी हम तिरछी पट्टियाँ कट करेंगे। तो तिरछी पट्टी से हम नेक लाइन बनाएंगे, फ्रंट और बैक दोनों का साथ में। इस तरह से सवा इंच तक की हमें पट्टियाँ कट कर लेनी है। अब इन पट्टियों को हम अटैच करेंगे और एक लॉन्ग पट्टी बना लेंगे। तो हमने शोल्डर्स अटैच कर लिया है। तो ये हमने तिरछी पट्टी रेडी की है। इस पट्टी को फोल्ड करना है और एक साइड से स्टिच करना है और दूसरे साइड तक हम इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए फोल्ड करके ही इसको स्टिच करना है। जो हमने फोल्ड की हुई स्टार्टिंग है उसी के ऊपर चढ़ा देंगे हम इस पट्टी को हाफ इंच। उसके बाद इस पूरी पट्टी में हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे, जिससे कि ये पट्टी इजीली टर्न हो जाएगी। तो ये कट्स लगाना बहुत ही ज़रूरी है। अब हमने इसको उल्टा किया है। अब पट्टी को हम उल्टी साइड से इस तरह से डबल फोल्ड कर देंगे। हल्के हाथों से हम इस पट्टी को डबल फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने फ्रंट और बैक नेक लाइन रेडी कर लिया है। इसको प्रेस कर लेंगे तो ये बहुत ही अच्छा दिख रहा है। अभी स्लीव्स के बॉटम में भी हमें ये बॉर्डर अटैच करनी है। बॉर्डर को हम सीधा रखेंगे, स्लीव्स को भी सीधा रखेंगे और स्लीव्स को इसके ऊपर रख लेंगे और स्टिच करेंगे। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी इस बॉर्डर को हम सीधी साइड में पलटेंगे और फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। इस तरह से हमने दोनों स्लीव्स में बॉर्डर लगा ली है। अभी हम स्लीव्स को अटैच करेंगे शोल्डर पे। इस तरह से स्लीव्स को हम शोल्डर के ऊपर उल्टा रख लेंगे। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रख के हम इसे स्टिच करेंगे। तो मैं आपको स्टिच करके दिखा देती हूँ। सेंटर से ही हमें स्टिच करना है।
इस तरह से हल्के हाथों से स्टिच करेंगे। उसके बाद इसको पलट के दूसरी साइड भी स्टिच कर लेंगे सेंटर से ही। इस तरह से स्लीव्स अटैच हो गया है। तो दोनों स्लीव्स को अटैच करने के बाद हमें इसकी फिटिंग करनी है। तो इसको हम उल्टा रख लेंगे। अब स्लीव से लेके हिप तक हमें इसकी फिटिंग करनी है। तो स्लीव्स बॉटम लेंगे हम साढ़े पाँच इंच। उसके बाद यहाँ पे कट का निशान है तो यहीं पे हम मार्क करके इस तरह से इसको जोड़ेंगे। फिर यहाँ से हमने दो दो इंच का मार्जिन लिया था तो हम दो दो इंच पे ही मार्क स्टिच कर लेंगे। फिटिंग का कुर्ता हम बना रहे हैं। अगर आपको लूज़ चाहिए तो आप डेढ़ इंच पे भी मार्किंग कर से सिलाई लगा सकते हैं फिटिंग की। यहाँ तक स्टिच करेंगे और उसके बाद इसको डबल फोल्ड करके साइड स्टिच बनाएंगे। तो ये मैं आपको पूरा स्टिच करके दिखाऊंगी किस तरह से फिटिंग करनी है। तो स्लीव से लेके स्टार्ट करना है। यहाँ पर हम लॉक करेंगे। उसके बाद नीचे से हम इसको डबल फोल्ड करेंगे, मतलब हमें साइड स्लिट बनाने के लिए नीचे से ही डबल फोल्ड करते हुए आना है। उसके बाद वापस यहाँ पर इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे। इस तरह से हमें साइड स्लिट बनाना है। उसके बाद बॉटम को डबल फोल्ड कर देना है। इस तरह से हमने kurti की stitching कर ली है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.